आप देख रहे हैं दखल न्यूज नागरिक्ता कानून पर प्रधार मंत्री मोदी का विपक्ष पर बड़ा हमला कॉंग्रेस और अर्बन नक्सरी लोगों में जूट फैला रहे हैं अब CAA और NRC के समर्थन में लोगों का शांदी पूर्प्रदर्शन 1100 गुद्ध जीवियों ने सरकार के फैसले का समर्थन किया कॉंग्रेस नेता दिग्विजे सिंग का बयान मोदी और शाह देश को बरबादी की और ले जा रहे हैं फ्लाइट में मन माफिक सीट नहीं मिलने से सांसक प्रग्या नाराज जहाज में ही दिया धरना और जबलपुर में बस और ट्रक की टककर चार लोगों की मौत 35 से ज़्याद अगायर नमस्कार मैंू सत्यम शर्मा आप देखने हैं दखलने हूँ जब खबरे विस्तार से नागरिक्ता कानून पर देश भर में बवाल के बीच प्रधार मंती नरेन मोदी ने दिल्ली के रामलीला मैदान में रैली को संबोधित करते हुए कहा कि यह कानून देश के हिंदू मुस्लिमों के लिए नहीं है उन्होंने विप्यक्ष पर लोगों को गुमरा करने का आरोप लगाते हुए का कि देश को डर और आराजकता के महल में धकेलने की साजिश हो रही है एक जूट जो कांग्रेस और अर्बन नकसली फैला रहे हैं कि मुस्लिमों के लिए देश में डिटेंशन सेंटर बना है मैं साफ कर देना चाहता हूँ कि देश में ऐसा कोई डिटेंशन सेंटर है ही नहीं प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने वेपक्ष पर बड़ा हमला भूला और कहा मुस्लिम बाहुल देशों के समर्थन से कांग्रेस परशान है उन्होंने का कि उन्हें रास्ते से हटाने के लिए लगातार साजिशन चलती रहती है कांग्रेस और उसके सायोगी आज इस बास से भी तिलमलाय हुए है कि आखिर क्यों मोदी को अंतराश्टी इस्तर पर और खासकर मुस्लिम बाहुल देशों में इतना समर्थन मिलता है क्यों वो देश मोदी को इतना पसंद करते है प्यम ने कहा कि साओधी अरब बहरीन युए से भारत के रिष्टे सर्वुत्ता में प्रधान मंतरी नरिन मोदी ने अपने संबूदन में शरणार्थी और घुस्पेटियों में भी अंतर समझाया प्यम ने कहा कि एक घुस्पेटियों कभी अपनी पहचान नहीं बताता और एक सर्णाती कभी अपनी पहचान छुपाता नहीं है ऐसे कई घुस्पेटिये बाहर आ रहे हैं और बोल रहे हैं वे अपनी सचाई क्यों नहीं बताते हैं वे डरे हुए हैं क्योंकि उनकी हकीकत सामने आ जाएगी पियम मोदी ने C.A. पर विरुत को लेकर पश्यम बंगाल की C.M. मम्ता बेनरजी पर भी निशाना सादा पियम मोदी ने कहा कि आज मम्ता बेनरजी कोलकता से C.D. सजिक राष्ट पहुच गई हैं लेकिन कुछ साल पहले तक यही मम्ता बेनरजी संसाद में खड़े होकर गोहर लगा रही थी कि बंगला देश से आने वाले घुस्पोटियों को रुका जाए वहां से आए पिड़ित मकल्कता के बहार रेगूलर आर्मी का काम होता है देश के अलग अलग भागों में उनके गृ दिल होती है वो ग में गया आठीक की का सिथी हैं कभी परिस्यठी पी पार्दद हुई और आर्मी को मूह करना पड़े तो रोड ठापिक करोना याज घूलर मंने खड़ी होता है रहे हैं भाईयों मैंनों आज वो नागरी का कानूंस में सवाल उटा रही है खर आपकी दिक्कट समझ में आती है यहां बैटे हुए लोग भी समझते हैं आप किसका विरोग और किसका समर्थन कर रही हो यह पूरा हिंदुस्तान बली बांती देख रहा है साथियों आज इस वामपंध को बारत की जनता नकार चुकी है जो अब दुनिया में से सिकुर्थे सिकुर्थे कुछ कौने में रह गए हैं जो अब समाप्ती पर है उसी के दिग्ज़ यह भी जड़ा देख लीगे यह कॉमिनिस्ट पार्टी के दिग्ज़ उनके नेता प्रकास कारंती ने कहा था कि दार्मीक उस्पड़न की वज़े से बंगला देश से आने वालों को मदद की बात उन्हों ने भी की थी आज जब इनी लोगों के राजनितिक दल दार्मीक उस्पड़न की वज़े से भारत आये सरनार्फियों को नागरिक्ता देने से मना कर रहे हैं तो इनका आशली चहरा भी देश के लोगों के सामने आ रहा है उस समय की हमदर्दी सिर्फ और सरफ भाना का बोट मेंकी राजनिति थी देश की जंता के साथ बोला गया सफेज जूटा पक्का जूटा सच्छा यही है कि लोग सिर्फ और सिर्फ बोट मेंकी राजनिति कर सकते प्रदानमंती नरेन मुदी ने कहा कि अब भी जो ब्रहम में हैं मैं उनसे कहूंगा कि कॉंग्रेस और अर्बन नक्सिलियों दोरा उड़ाई गई डिटेंशन सेंटर की अफवा सरासर जूट है उन्होंने कहा कि जो हिंदुस्तान के मिट्टी के मुसल्मान हैं उनसे नागरिक्ता कानूर और अनर्सी दोनों का ही कोई लेना देना नहीं है प्यम ने कहा कि C.A.A. का फाइदा नए शर्णार्सियों को नहीं मिलेगा प्यम ने कहा ये एक्ट उन लोगा पर लागू होगा जो बर्सों से भारत में रह रहे हैं किसी नए शर्णार्सियों को इस कानून का फाइदा नहीं मिलेगा पाकिस्तान अफगानिस्तान और बंगला देश से धार्मिक प्रतार्णा की वज़े से आये लोगों को सुरक्षा देने के लिए ये कानून है कई दिनों से जारी C.A.A. N.R.C. के विरोध में महौल देखने को मिला लेकिन अब इसके समर्थन में लोग खुल के सामने आ रहे हैं देश भर में सौ से ज्यादा शहरों में C.A.A. N.R.C. समर्थक सड़कों पर उतरे और शांती पूरवक्त प्रदर्शन किया ग्यारा सो बुद्ध जीवियों, सिच्छा विद्यो और सोधार्थियों ने एक साथ आकर सरकार के इस फैसले का समर्थन किया है इन सभी लोगों ने सामोहिक बयान जारी कर कहा है कि यह कानूल पाकिस्तान और बंगला देश से सहर्मिक प्रतार्णा के चलते भारत आयश शर्नाथियों की सालो पुरानी मांग को पूरा करने वाला है C.A.A. और N.R.C. के समर्थन में अब देश भर में प्रदर्शन शुरू हो गए है हाला कि यह सबी प्रदर्शन शांती पूर है और इनमें अब तक हिंसा की कोई वार्दा सामने नहीं आई है नागरिक्ता सैंशुदन कानून को लेकर 1100 बुद्धी जीवियों, शिक्षाविदों, शुदार्थियों ने एक साथ आकर इस खैसले का समर्थन किया है इन सबी लोगों ने सामय बयान जारी कर कहा है कि यह कानून पाकिस्तान और बंगलादेश से धार्मिक प्रतालना के चलते भारत आये शर्णार्थियों की सालों पुरा करने वाला है इस वज़े से उन्हें भारत की नागरिक्ता आसानी से मिल सकेगी बुद्धी जीवे ने अपने बयान में कानून के खिलाफ हिंसा करने वालों पर भी नाराज की जिताई है बुद्धी जीवे ने कहा है कि 1950 में नेरू लियाकत समझते के फैल होने के बाद कांगरेस मास्पा जैसे राईनितिक डलों ने इन्हें नागरिक्ता देने की वकालत की थी इन सबी ने इस कानून को लाने के लिए मौजूदा मूरी सरकार और भारती संसत दोनों को ही धन्यवाद दिया है बुद्धी जीवें का कहना है कि ये कानून पूरी तरह से समझधान के मताबिक है ये किसी भी देश के नागरिकों को भारत की नागरिक्ता लेने से रोकने का नहीं वह चाए किसी भी धर्म को मानने वाला हो ये कानून सिर्फ पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानिस्तान से धार्मिक परतारना के आधार पर भारत आए अल्प संखक शरनार्थियों को नागरिक्ता देने के बारे में हैं दूसरी और राजपूत करणी सेना ने इस कानून को देश के हितका कानून बताया है राजस्तान की ख्यात शत्री संगटन राजपूत करणी सेना इस बात की घोशना की है कि वे इस कानून के समर्थन में अंदूलन करेंगे सेना के राष्टिय देश मैपाल सिंग मकराना ने सोशल मीडिया एकाउंट पर इसकी सूचना भी दी है और सबसे आवान किया है कि वे नागरिक्ता संशुधन कानून के समर्थन में सामने आए मैपाल सिंग मकराना ने अपनी पोस्ट में लिखा है कि अफकेन सरकार को समर्सन देने का समय आ गिया है पिछले अलतालिस घंटों में जब इस कानून के विरोध में देश में दंगों जैसे हालात मिर्मित कर दिये गए हैं तो आम लोगों को इसके समर्सन में खुल कर सामने आना पड़ा है इस दौरान तकरीबन सौ शेहरों में युवाओं, बुद्धीजीजीओं, शिक्षाविदों और शोधार्सियों ने फैसले के समर्सन में प्रदर्शन किया कॉंग्रेस नेता दिगवजे सिंग ने कॉंग्रेसियों को प्रदर्शन करने के गुर सिखाए उन्होंने कॉंग्रेस कारकरताओं से कहा कि मोदी और शाह मिलकर सम्विधान की मूल भावना को खत्म कर देश को बरबादी की ओर ले जा रहे हैं इन दूर में कॉंग्रेस नेता दिगवजे सिंग ने कॉंग्रेसियों को बताया कि प्रदर्शन के दौरान उन्uff क्या करना है उन्होंने ये भी बताया कि अगर पुलिस के एक्शन को रुखना है तो असामारिक रूप से जंगन मन गाना शुरू कर दें दिग्वे ने कॉंग्रिसियों को संकट की घड़े में मिल जुलकर संगर्श करना पड़ेगा कांग्रिस पे संकट है कैसे बचे नहीं हिंदू मुसल्मान सिंग किसाई एक हाथ में तरंगा दिना और एक नारा हम सब दूसरा नारा हिंदू मुसलिम सिंगी साई और जहां पुलिस रोके खड़े होके तुम भी खड़े हो जाओ तुम भी खड़े हो जाओ कि बिल में कोई न क कोई तो कमी है जिससे पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है गोविन सींग्र का पूर्ब्ज यद्ट का व्यक्ति बिरोत कर रहा है उन्होंने का विज इस विए यहंसेवग करते हुई रश्टी स्वयम्न से वाहक एजन्य को कानुन बना रही है जो देश में भाई चारे को वरबाद और बदनाम कर रहा है कोविन सिंग ने कहा कि BJP के प्रथम शर्णी के नेता से हमारी बात हुई है उन्होंने कहा है इन बिलों को लाना हमारी रणनीती का हिस्ता है अगर BJP के वरिष्ट नेता ऐसी बात कर रहे हैं तो पूरे देश में BJP का एजेंटा सब के सामने है हमें कई भारती जन्ता पार्टी के नेतां से अभी बात हुई जो मद्व देश के प्रथम सिर्णी के नेता है उनका ख्याना है मेरे तो रणनीती है मैं तो इसको जड़ाओंगा ज्यादा ज्यादा दंगे आ फसाद हो तो उससे हमारी पार्टी को लाओंगा हम राम मंद्र के नाम पर दो से लेके आज सरकार में पहुँच गए तो हमारा तए एजण्डा है यह ऐसा भार्थी यंता पार्टी के बरिश िनलिता ज़न के दौरारा ज़से का बरेइट है जब इस पर्ष्ट में कहा रहे हैं खुले करें आ है तो उनकाएजंडा सब के सामने है देश के सामने है स्पाइस जेट की दिल्ली उडान से भोपाल आ रही सांसा साधवी प्रग्या सिंग ठाकुर को पसंद की सीट नहीं मिली तो भी विमान के अंदर ही धरने पर बैट गई एरपोर्ट डारेक्टर के अरोध पर भी विमान से उतरी बाद में उन्होंने स्पाइस जेट के प्रबंधन के खिलाब सेवाओं में कमी की शिकायत दज कराई साधवी प्रग्या ने विमान में धरना दिये जाने सिंगकार किया है साधवी प्रग्या शनिवार शाम को दिल्ली से स्पाइस जेट की उडान संख्या स्जी 2489 से भोपाल आ रही थी विमान के अंदर उन्हें सीट नमबर टू रे दी गई सांसा चाती थी कि प्रोटोकॉल के रहास से उन्हें सीट नमबर एवन दी जाए लेकिं ये सीट पहले से दूसरी जाती को दी जा चुकी थी शाम साथ बजे विमान टाजापोर्ट पर लेंड हुआ बोपाल के सभी जाती उतर गए लेकिन साधवी विमान से नहीं उतरी वे विमान के अंदर ये धरने पर बैट गई गई इस्पाइट जैस के स्थाफ ने भी उन से नीचे आने का अंडरोट किया लेकिन वे नहीं मानी बाद में एरपोर्ट डारेक्टर अनिल विक्रम विमान के अंदर पहुंचे और सांसस से धरना समाप्स करने का अंडरोट किया एपीडी के अंडरोट पर वे 20 मिट बाद विमान से नीचे उतरी एरपोर्ट के वी आईपी लाउंच पहुंचकर उन्होंने स्पाइज जैट की सेवाओं के खिलाफ शिकायत दज कराई उनके विमान से समय पर नहीं उतरने के करन ये विमान वोपाल से 20 मिट की देरी से वापस दिल्ली रवाना हुआ हाला कि प्रग्यान विमान में धरना देने को गलत बताया है तो उस समय की भी यह घटना है इनके बिहार ठीक नहीं थे आज भी ठीक नहीं था मैंने कहा कोई कारण है जो सीट बुक करवाई उस पर नहीं बैठना है उनका कोई कारण होगा तो नियम बुक बता दो जी जी उन्होंने ऐसा कुछ नहीं दिया तो उनका जो बेवार रहा उस पर फिर मैंने डारेक्टर को बुलाया गियरपोर्ट डारेक्टर को उनको मैंने साध्वी प्रग्या एरपूर्ट से होते हुए भाश्पा के पूर्व जिला द्यक्ष भगवान दास सब्नानी के साथ सं थरजार आम जी की कुटिया पर पहुंची यहां पत्रकारों से बास्चित करती हुए उन्होंने कहा कि स्पाइज जैज की सिवाएं ठीक नहीं है कंपनी अपनी जम्मेदारी से मुझ मूर रही है मैंने जो सीट बुक कराई थी वह नहीं दी गई मैंने धर्णा नहीं दिया है लेकिन सेवाओं में कमी की शिकायद दर्ज कराई है साध्वी ने कहा कि स्पाइज जैज ने इससे पह इक ग्रामीन र buffet की हट्या कर दी कटना बांदे थाना शियठ के उलिया की है जहां च्हह वर्दीधारी नकसलीने पектив शक्त में एक ग्रामीन को उसके घर से उठा लिया और घर से कुछी दूरी पर ले जाकर ऑर नकसल universके बर्बरता बरी गटना से छेतर के लोगों में डर का माहौल पैदा हो गया है गटना के बाद से मरतक का परिवार सदमे में है गौर तलब है कि आए दिन नकसली मुखबरी के शक की चलते गिरामियों की हत्या कर देते हैं नकसली पुलिस की नकसल विरोधी नीतियों और नकसली की आत्मसमरापण से नाराज हैं और इस तरह की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं नकसली रंजीत की लाश के पास एक परचा भी छोड़ कर गए हैं पुलिस मित्र अभियान का बहिश्कार करो हमारे जानी दुश्मन हमारे मित्र कैसे हो सकते हैं नकसली रंजीत को पुलिस मित्र बताकर उसे मौत के घाट उता रहा है भारती कमनेश पार्टी माववादी भामरागड एरिया कमेटी ने इस हत्या की चिम्मेदारी ली है फिलाल वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद फिर हाजी रोंगे आप देखते रहे ही दखादे संगीत की स्वर लहरियों से जबर्पुर के बरगी बाइपास पर बीती राजबस ट्रक की सीथी बिरंद हो गई इस बिरंद में चार लोंगी मौत हो गई और 35 से ज़्यादा लोग घायल हो गई बरगी बाइपास पर ट्रक और यातियों से भरी बस में भीश और भिरंद हो गई हाथसे में चार यातियों की मौत हो गई है और 35 से अधिक लोग घायल हो गई है गायलों को एम्बूलेंस और निजी वाहनों से मेडकल अस्पतार में भरती कराया गया है बरगी सीस्पी रवी चुहान ने बताया कि बस जबलपुर से बाला घार जा रही थी ट्रक और बस की आमने सामने से भिरंत हुई इस बस में 40 से ज्यादा यात्री सवार थे हाथसे में मारे जाने वाले में दो पुरुष एक महिला और एक बच्ची शामिल है बस और ट्रक के बीच हुई टककर की तेज आवाद सुनकर ग्रामी रुमा पहुँचे इसके साथ ही रास्ते गुसे गुजर रहे अन्य वाहन चालक भी रुग गए और घटना की सुचना पुलिस और एम्बूलेंस को दी उन्होंने घायलों को बाहर निकाला और उसने पूछा कि कहीं गंभीर चोड़ तो नहीं लगी है घटना में एक बच्ची बस में बुरी तरह से फस गई थी जिसे निकालने में पुलिस और ग्रामीनों को घंटों मशकत करनी पड़ी किसी तरह बच्ची को निकाला गया लेकिन उसने बस से बाहर आते ही दम तोड़ दिया समाधी लगाने के चक्कर में एक युवक की जान चली गई इस युवक ने 108 घंटे के लिए जमीन के भीतर समाधी लगाई थी लेकिन समय पूरा होने पर युवक की लास सामने आई यह घटना 36 गड़ के महा समुन्द की है जमीन में एक गड़ा खोद कर उसमें 108 घंटे की समाधी लगाना एक युवक को भारी पड़ गया और उसकी मौत हो गई चमन नाम का ये युवक पाच साल से खतानाक समाधी ले रहा था इसने पहले साल 24 गंटा, दूसरे साल 48 गंटा, तीसरे साल 72 गंटा और 14 साल 96 गंटा की समाधी ली इससे पहले भी चार बार बेहोशी की हालत में गड़े से यह निकाला गया था चमन पाच भी बार 108 गंटे की समाधी पर चार फुट गहरे गड़े में जा बैठा, फिर वापस जिंदा नहीं लोटा इस युवक ने 16 दिसंबर की सुबह 8 बजे समाधी लगाई, पांच दिन बाद 20 दिसंबर को दोपर 12 बजे जब उसे समाधी स्तल से बाहर निकाला गया तो वह कथित तोर पर बेहोश था, उसे बाहर निकालकर नेजी अस्पाताल में ले गए, जहां से जिलास्पाताल महासमुद रिफर किया गया, जहां चिकस्कों ने उसे मृत घोशित कर दिया इस युवक के समाधी लेने का वीडियो सोसल मीडिया पर भी वैरल हो रहा है, इस सब की जानकारी प्रशाशन को थी, लेकिन किसी ने इस मामले में कोई पहल नहीं की चमन दास जोशी वर्स 2015 से इस तरह खतरनाग धंक से समाधी ले रहा था, पिछले साल पुलिस के कुछ जवानों ने मौके पर पहुंचते हुए से समाधी लेने से मना किया, फिर भी वै नहीं माना और धार्मिक आस्था से जोडते हुए सतनाम पंत का पुजारी और बाबा गुरु घासी दास की प्रेणा बता कर उसने समाधी ले ली, पोस्ट मार्टम के बादशव परिजनों को सौप दिया गया, जहां उसके भक्तों ने उसी समाधी वाले गड़े में दफना कर अंतिन कारवाई की तरंजन के नर्देश पर टियाई अरून पंडे के नेतरत में बैड़न बस स्टेंड में आए रहे, मस्जद के आसपास वा गन्यारी बिजनिस प्लाजा साइज शेहर के संविद अंशिल एवं सार्जने के स्थानों पर डॉग स्कॉर्ड वा बीडी एस टीम के साथ इस कार तो तरंट कुटवाली पुलिस को इसकी सूचना दी जाए हो गई और उसे दिक्षक कार्याले हो गया या पार्क बगएरा हैं जो महतुपूर्ण पॉब्लिक पेसेस हैं उनकी चेकिंग के लिए ये टीम आई हुई है और बहुत ही बारीकी से टीम के द्वारा सभी महतुपूर्ण की चेकिंग जाज परताल की जा रही है संत हिर्दाराम की तेरह भी पुलेती थी कि अवसर पर संत हिर्दाराम नगर में बड़ी संख्या में श्रधालू संत जी के समाधी स्तर पर पहुंचे इस दोरान संत हिर्दाराम जी को याद किया और उनके पजिन्धों पर चलने का संकल्प लिया अपना संपून जीवन मानफ सेवा को समर्पित कर देने वाले स्वामी हिर्दाराम साहिब की पुनिती थी कि अवसर पर संत जी की कुटिया इस दित्त समाधी पर सुबह से ही शद्धालूं का जमावडा लगा रहा कुटिया में सुबह हवन पाठ कर परसाद वितन किया गया उसके बाद उनकी समाधी इस तरक शद्धालूं के दर्शन हितु खोल दिया गया देश विदेश से संत जी के नौयाई एवं आसपास के शद्धालू उनकी समाधी के दर्शन करने पहुंचे बोपाल महापार आलुक शर्मा विधायक रामेशो शर्मा कॉंग्रेश जिला अद्यक्ष के लाज मिश्टरा साहिद कई नीता और अधिकारी संती जी की समाधी इस तरप पहुंचे हिदारान साहिब को सबने याद किया और शद्धा समन अर्पित किये सद्धर राम जी हम सब के आदर के केंदर थे और उनकी सदे भुपाल बासियों के उपर किरपा बनी रहती थी भूडे बच्चे और वीमार है परमेश्वर के प्यार करें भावना से इनकी सेवा फाइल लोग और परलोग में सुख अपार ऐसा उनका हमको उद्बुदन मिलता थे हमेशा वे सदमार्क पे चलने की बात गुरुदेव केते थे आज उनकी समाधी स्थल पे हम आए हैं मथ्था टेका है और परम पूजी गुरुवर से अदना करते हैं हम सब को समाध सेवा में काम करने के लिए आशिरवाद देना सकते संत हिदाराम जी की आज पुर्णियों तिथी है आज जी की दिन संत जी जो है मानों सेवा करते करते जो है वो मौक्षित हम को प्राप्त हुए थे और सब्सक्रा जीवन उनका प्रणा जाई रहा है तो ऐसे संत थे जो दुनिया विड़ले ही होते हैं मैंने तो अपने होश इनका कोई महत्त नहीं था जिन वस्त्रों में वह उन्होंने जन्द के उप्रान धारंड किया उसी को त्याकर वह चले गए उन्होंने अपने लिए नहीं समाद के लिए किया और एसे संत की पुर्णि परनाम करता हूं बंदन करता हूं कांकेर में धान नहीं खरीदे जाने से किसान परेशान हो रहा है धान फड़ संचालक यह कहकर धान नहीं खरीद रहें कि धान की गुर्वत्ता सही नहीं है किसानों का कहना है कि इस बार ज्यादा बारिश की वजए से धान का रंग जरूर अच्छा नहीं आया है पर धान की गुर्वत्ता खराब नहीं है पूर्व की सरकार में इस तरह की परेशानी किसानों को कभी नहीं आई किसानों ने अपनी परेशानी बताते हुए कहा कि यही धान बेचकर वो बैंक का कर्ज चुकाएंगे अपने घर का पालन पोशन करेंगे कांकेर में परेल कोट के 133 गाव में धान खरीदी केंद में धान नहीं खरीदी जाने से किसान परेशान हो रहा है किसानों का धान यह कहकर धान फर संचाल को द्वारा वापस कर दिया जाता है कि धान की गुरवत्ता खराब है जबकि किसानों का कहना है कि इस बार बारिश ज्यादा होने की वज़े से धान के दानों पर अच्छे रंग जरूर नहीं आए है पर धान वापस कर दिया जाए वैसा खराब नहीं है आज तक इस प्रकार की कभी दिक्कत नहीं आई है भूपेश बगहल की नई सरकार में किसानों को बहुत परिशानी का सामना करना पड़ रहा है किसानों का कहना है कि ये धान बेच करी बैंक से लिया गया लोन चुकाना है घर की जिम्मेदारी भी इस धान बेचने पर ही निर्वर करती है ऐसे में धान नहीं विका तो आत्मेहत्या की नौबत आ जाएगी धान फटक संचालनकों का कहना है कि उपर से आदेश मिला है और बांदे लेंज के मैनेजर का निर्देश है सिर्फ अच्छी धान की खरीड़ी करें बाकी वापस कर दें वहीं किसानों की शिकायत है कि धान पर टोकन 40.5 ग्राम का दिया जा रहा है प्रति बोरी पर धान 41.3 लिया जा रहा है फड़ों में हमाल खर्च के नाम पर प्रति बोरी 5-8 रुपए तक वसूला जा रहा है धान की गुरवत्ता खरा बोलकर 4-6 बोरी धान की मांग की जा रही है विरोत करने पर धान की गुरवत्ता खरा बोलकर वापस कर दिया जा रहा है तहसिल दाशेखर मिश्रा का कहना है कि इस बारे में उन्हें जानकारी मिली है और लगातार वो अपनी टीम फड़ों में भेज रहे हैं किसानों का एक दाना ज्यादा गलत तरीके से नहीं लेने दिया जाएगा धान का गलत तरीके से परिवहन किया जा रहा है उस पर अब तक कई कारवाई की जा चुकी है और आगे भी कारवाई की जाएगी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष विक्रम उसेंडी का कहना है कि कांग्रेस की भूपेश बगेल सरकार ने गंगा जल चूकर के कई वादे किये थे जिसमें किसानों के फसलों का एक दाना खही दे जाने की भी बात कही गई थी साथी कहा था कि 25 सो रुपय कुंटल धान खरी देंगे लेकिन उनका कारकाल एक साल हो जाने के बाद भी एक भी वादा पूरा नहीं किया गया है किसानों को सरकार प्रधाडित कर रहे हैं किसान वेहरं य ह Qian्म सोचाइटि में धान बेचने जारह है तो वहा पर किसानों को धान को अधिकतर रेजेट किया जा रहा है कई जगह बोलते हैं आपका धान में भूसा हैं कभी टोकन के नाम से कभी आपको आठी उंटल तक खरीदेंगी इस प्रकार से सरकार की इस्थिती इस परश्टर नहीं हो पारी है तो किसानों को बहुत ज्यादा आखरोस जनता में हैं इस बात को लेके निची तुरुप से भारती जनता पालिटी भी बीच में आंदोलन भी क आने वाले समय हम किसानों के साथ कड़े हैं और इस व्योस्ता में सुधार सरकार नहीं करती तो किसानों साथ बड़ा आंदोलन हम करने वाले हैं और निची तुरुप से किसानों के साथ परतमान सरकार को तो हम कहना चाहेंगे कोई वादा खिलाफी नहीं होने चाहिए आप सिंग्रावली में पुलीस अधिक्षक अबजीत रंजन ने अपरादों को लेकर समिक्षा बैठा की इस दोरान गंबीर अपरादों और लंबित मामलों की समिक्षा की गई सिंग्रावली में पुलीस अधिक्षक अबजीत रंजन ने अपरादों को लेकर समिक्षा बैठा के दोरान अनुभाग वार एवं थाना वार लंबित समस्त अपराद लंबित मर्ग लंबित चालान लंबित गुम इंसान के प्रकणों की समिक्षा की गई साथ ही त्रीवर्शी तुलनात्मक अपराद लगु अधिनियम प्रतिबंधात्मक धाराओं के तहत की गई इसकारवाई की समिक्षा की गई इसके अलावा सीम हेल्प लाइन एवं समस्त अपराद के लंबित सभी शिकायतों की बारिकी से समिक्षा की गई और इसके सीग्र निराकरण किये जाने खेतू थानप्रभारी एवं राजपत्रित अधिकारी को शक्त निदेती गई लंबित गंबीर अपराद में हत्या, हत्या का प्रयास, दहेज, हत्या, लूट, बलातकार, अपहरण, तार चोरी, दो पहिया, चार पहिया, वाहन चोरी, बल्वा, अपहरण से संबंदित अपराद एवं महिला तथा स्सीजी से संबंदित खटित अपरादों की प्रकण, वारवारी की से समीख्षा की गई इस बुलेटन में फिलाल इतना ही आप देखते रहें दखल नियूद दखल आपके हक में का संगीत की स्वदेहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने ता चंबल के եींठोयां से नकसलवादियों के गड़ता जोपडी से महलो ता थेलों से मेलो ता, पक्दंडियों से सड़कों तक गाउं से शहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूटनीती तक दखन नियूद आपके हत्त आप देख रहे हैं दखन नियूद